चलिए आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा मनुष्य का आहार नाल, यानी मनुष्य का आहार नाल का मतलब है कि इसमें हम लोग बात करेंगे मनुष्य का पाचन तंत्र के बारे में। पिछले वीडियो में हमने बताया था जंतुओं में पोषण के लिए अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण और अमीबा में भोजन का बहिष्करण किस तरह से होती है। तो ये जो है से मनुष्य का आहार नाल का जो है से यहाँ पे पूरी फिगर बनाया हुआ है। हम जो है से आज बात करेंगे कि मनुष्य के आहार नाल में कौन कौन से अंग होते हैं और इन सभी अंगों का जो है से एक एक करके हम पूरी डिफिनेशन के साथ आप लोगों का डिटेल्स बताने की कोशिश करूंगा। और ये जो है से वीडियो कई टाइप्स में आएंगे, ये जो है से चार पाँच जो है से भाग में आपका वीडियो मिलेगा, क्योंकि मनुष्य का आहार नाल में विभिन्न तरह के अंग हैं और सभी अंगों को डिफिनेशन के साथ आप लोगों को बताना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इसीलिए मैं इसे अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग मतलब अलग अलग पार्ट को जो है से अलग अलग भाग में करके आप लोगों को चार पांच वीडियो में पूरे बताने की कोशिश करूंगा। आज हम बात करेंगे कि मनुष्य का पाचन तंत्र, मनुष्य की पाचन तंत्र के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे मनुष्य का आहार नाल के बारे में। और मनुष्य का पाचन तंत्र में जो है सो मनुष्य का आहार नाल बनता है और ये मनुष्य के आहार नाल में जो है सो विभिन्न प्रकार के अंग है जो आपके सामने फिगर दिखाया हुआ है फिगर के रूप में। तो आज हम बात करेंगे कि मनुष्य का आहार नाल में कौन कौन से यहाँ पे पार्ट्स होते हैं और सभी पार्ट्सों को जो है सो एक एक करके यहाँ जो है सो हम बात करेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे मुख गुहा के बारे में, जीभ के बारे में, दांत के बारे में। अब जो है सो यहाँ पे सबसे पहले हम ज़रा सा फिगर के बारे में समझ लेते हैं। ये फिगर जो आप देख रहे हैं ये जो है सो मनुष्य का आहार नाल है। अगर आप लोग को फिगर को समझने में भी दिक्कत होगा तो आप जो है सो बुक से जो है सो मिला करके आप फिगर को अच्छे तरह से वहाँ पे नामांकित कर सकते हैं। हमने जो है सो अपने हिसाब से यहाँ पे फिगर को बना दिया है और इसको जो है सो पूरी तरह से जो है सो वहाँ ये है। फिगर को बनाने में हल्का मिस्टेक हुआ है, पूरी तरह से किताब से नहीं मैच करेगा, लेकिन सारा चीज़ आपको वही लिखा हुआ है जो आपका बुक में दिया हुआ है। आप बुक से मिला सकते हैं और मिला करके समझ सकते हैं जो नाम दिखा हुआ है। देखिए, सबसे पहले मनुष्य की आहार नाल में सबसे पहला जो है से काम होता है मुख से, यानी मुंह से शुरू होता है। ये जो है से क्या है, मुख है, मुख मतलब मुंह। और यहाँ पे क्या होता है कि ये जो है से एक नली टाइप का होता है, नली टाइप का इस तरह से आएगा। और ये जो है से क्या यहाँ पे क्या है, लार ग्रंथि है। ये लार ग्रंथि जिससे क्या होता है, लार निकलता है। ये हो गया, ये जो है लार ग्रंथि हो गया। ये जो है कुंडली टाइप का यहाँ पे है जिसको बोलते हैं ट्रैकिया। ये जो है ट्रैकिया है। उसके बाद जब इस तरह से आते हैं तो ये इधर है और एक तरह से होता है। अब ये जो है से नली जो है से क्या कहलाएगा, ग्रास नली कहलाएगा, यानी भोजन को ग्रहण करने के बाद ये नली में आता है, ये जो है से ग्रास नली कहलाएगा। उसके बाद जो है से यहाँ पे ये जो भाग है से क्या है, डायफ्राम है। उसके बाद ये वाला जो भाग है, ये वाला जो भाग आपका दिखाई दे रहा है, ये जो है से यकृत है, यकृत। इसके बाद यहाँ पे एक थैली दिखाई देता है छोटा सा, छोटा सा थैली दिखाई देता है, ये जो है से क्या है, पित्त की थैली है। ये सभी जीव जंतुओं का क्या होता है कि मतलब ये मनुष्य, सभी मनुष्य को छोड़ करके मनुष्य में भी, यानी सभी जीव जंतुओं में पित्त की थैली होती है। उसके बाद जो चलते हैं छोटी आंत, ये जो है से क्या है, छोटी आंत है, ये जो है से अपेंडिक्स है, ये वाला ये वाला भाग, ये जो है से क्या है, यहाँ पे ये जो है से छोटी आंत है, ये जो है से क्या है, अपेंडिक्स है। और इसके बाद इधर से चलेंगे तो यहाँ पे जो है इस तरह का रचना है जिसको पलिहा कहते हैं। और यहाँ पे ये वाला जो रचना है, ये वाला इधर में, यानी यकृत के बगल में इस तरह का सटा हुआ रचना आपको दिखाई देगा, वो जो है आमाशय है। उसके बाद यहाँ पे ये वाला रचना जो है इस तरह से जो है से घुमा हुआ है। देखिए आमाशय जो है से ये वाला है, आमाशय ये वाला है, और ये जो घुमा हुआ रचना जो दिखाई दे रहा है घुमावदार, वो जो है से अग्नाशय है। उसके बाद जो है से ये वाला भाग जो इस अग्नाशय को घेरा से भाग और ये वाला भाग, ये दोनों मिल करके कहलाता है कोलन। ये जो सबसे निचला भाग है जिसको बोलते हैं रेक्टम। तो चलिए इन सभी चीज़ों के बारे में हमने अभी नाम के बारे में बताया है, लेकिन इसके कार्य के बारे में बताएंगे अगले जो है से धीरे धीरे आपको जो है से टाइप्स बाई टाइप्स हम बना करके देंगे। तो चलिए आज का वीडियो मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहला जो है इसका है मनुष्य का पाचन तंत्र, क्योंकि आप जानते हैं कि सभी उच्च श्रेणी के जंतुओं में भोजन को पाचन के लिए, भोजन की पाचन के लिए एक विशेष प्रकार की अंग बनाए जाते हैं जिसको क्या बोलते हैं, जिसे जो है से मतलब पाचन तंत्र कहा जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, मनुष्य का पाचन तंत्र जो मनुष्य की आहार नाल का निर्माण करता है। आहार नाल का मतलब कि भोजन को आहार कहते हैं। आहार मतलब जो नल, जिस नली के माध्यम से जाता है वो पूरी संपूर्ण संपूर्ण जो है से अंग को, यानी हमारे खाना खाने से लेकर के पचने, पच करके बाहर जो है से निकालने तक की जितनी भी प्रोसेस होती है वो सभी अंगों को मिल करके जो बनता है उसी को बोलते हैं मनुष्य का आहार नाल, जो यहाँ पे मनुष्य का पाचन तंत्र के बारे में बताया गया है। तो चलिए बात करते हैं। बोल रहा है मनुष्य तथा, मनुष्य तथा सभी उच्च श्रेणी के जंतुओं में, यानी मनुष्य तथा सभी उच्च श्रेणी के जंतुओं में, जैसे अमीबा की बात किया जाए तो अमीबा क्या है, अमीबा तो उच्च श्रेणी के जंतु नहीं है, और निम्न श्रेणी के क्या है, कोशिकीय जंतु था, जिसके बारे में हमने पिछले वीडियो में बताया है कि यह जो है से कोशिकीय जीव है जिसमें क्या होता है कि भोजन के लिए कोई विशेष अंग नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है कि मनुष्य तथा सभी उच्च श्रेणी के जंतुओं में भोजन के पाचन के लिए विशेष अंग होते हैं। यानी कहने का मतलब है कि मनुष्य तथा सभी उच्च श्रेणी के जंतुओं में भोजन के पाचन के लिए एक विशेष प्रकार के अंग होता है, जिसे क्या कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, वो जो है से आहार नाल कहलाते हैं। आहार नाल से संबंध, यानी यहाँ जो है से आहार नाल से संबंध है कुछ पाचक ग्रंथियां होती हैं। यानी आहार नाल तो होता है लेकिन आहार नाल से संबंध है कुछ कुछ जो है से पाचक ग्रंथियां होती है। पाचक ग्रंथियां का मतलब है ये तो आपका आहार नाल हो गया, ये नली टाइप का दिखाई दे रहा है, ये जो है से आहार नाल हो गया, लेकिन आहार नाल से संबंध क्या है कि कुछ पाचक ग्रंथियां होते हैं। पाचक ग्रंथियां का मतलब है कि जो भोजन को पचने में जो है से क्या करता है, मदद करता है। जो क्या करता है, जो पाचन के लिए पाचक रस स्रावित करती हैं, जिसे भोजन का पाचन होता है। यानी कहने का मतलब है कि आहार नाल तो जान रहे हैं कि जो मनुष्य, जो हम लोग खाना खाते हैं, हम लोग जो भोजन करते हैं, भोजन जो है जिस नली के माध्यम से जब यहाँ नीचे आता है वो तो आहार नाल हो गया, लेकिन आहार नाल से संबंधित भी बहुत सा, आहार नाल से संबंध है बहुत से ऐसे मतलब ग्रंथि हैं जो पाचक ग्रंथियां हैं, जो पाचक ग्रंथियां क्या करते हैं, उससे पाचक रस को स्रावित करते हैं। पाचक रस मतलब है कि भोजन को पचाने के लिए एक रस को स्रावित करते हैं जिसे पाचक रस बोलते हैं, जो क्या होता है, जिससे क्या होता है कि भोजन को पचने में एक मदद करता है। यह हो गया। यानी कहने का मतलब मनुष्य तथा सभी जीव जंतुओं में, मनुष्य तथा सभी उच्च श्रेणी के जंतुओं में भोजन के पाचन के लिए विशेष अंग होते हैं जो आहार नाल कहलाते हैं। यानी क्या कहलाते हैं, आहार नाल कहलाते हैं। यह हो गया। उसको आहार नाल से संबंध, यानी आहार नाल से संबंध है कुछ यहाँ पे ग्रंथियां हैं, यानी कुछ पाचक ग्रंथियां होती हैं जो पाचन के लिए पाचक रस स्रावित करते हैं, जिसे भोजन का क्या होता है, पाचन होता है। यानी कहने का मतलब है कि आहार नाल से संबंध यहाँ पे बहुत से ग्रंथि आपको दिखाई दे रहा है, जिसके बारे में हमने अभी नाम बताया, ये सारा जो है आपको दिखाई दे रहा होगा। अब यहाँ पे जो भी ग्रंथि हैं जो है से क्या करते हैं, पाचक रस को स्रावित करते हैं, जो क्या होता है, भोजन को पचने में सहायता प्रदान करता है, यानी जिससे भोजन क्या होता है, पचता है। उसके बाद जो है चलेंगे यहाँ से आहार नाल, इससे संबंध पाचक ग्रंथियां और पाचन क्रिया मिलकर पाचन तंत्र का निर्माण करते हैं। यानी कहने का मतलब कि पाचन तंत्र का निर्माण कैसे होता है, तो पाचन तंत्र को निर्माण करने के लिए आहार नाल इससे संबंध, ये जो आहार नाल हो गया और इससे संबंध पाचक ग्रंथियां, जो पच, भोजन को पचाने के लिए जो ग्रंथि हैं वो सभी ग्रंथियां और पाचन की क्रिया मिल करके, यानी कहने का मतलब है कि आहार नाल हो गया, पहला आपका हो गया आहार नाल, ये आहार नाल हो गया, और आहार नाल से संबंधित ये सब का है पाचक ग्रंथियां हैं, और क्या, तो पाचन की जो क्रिया होती है तीनों चीज, तीनों प्रोसेस मिल करके क्या कहलाता है, तो ये जो है पाचन तंत्र, यानी पाचन तंत्र का क्या करता है, निर्माण करता है। समझ गए, यानी तीन चीज। पहला है कि मनुष्य की आहार नाल या कुछ भी मतलब कोई भी उच्च श्रेणी के जंतुओं में ये जो है आहार नाल हो गया, और आहार नाल से संबंधित पाचक ग्रंथियां और इसमें भोजन को जो पचता है वो सारी जो क्रियाओं को मिल करके जो है से क्या कहलाता है, तो ये जो है से पाचन तंत्र का निर्माण करता है। अब हम लोग उसके बाद बात करते हैं मनुष्य का आहार नाल। यहाँ पे तो सभी उच्च श्रेणी के जंतुओं में आहार नाल होती है, लेकिन हम लोग बात करते हैं मनुष्य की आहार नाल के बारे में। तो मनुष्य की आहार नाल में देखिए क्या है, यह एक कुंडलित रचना है। कुंडलित का मतलब एक कुंडली के जैसा देख रहे हैं अभी घुमा हुआ है, यहाँ से चला है कुंडली के जैसा, यहाँ भी आपको कुंडली के जैसा क्या होता है, जो घुमा हुआ जो है फिगर आपको दिखाई देता है। तो यह एक कुंडली कुंडलित रचना है जिसकी लंबाई करीब आठ से दस मीटर तक की होती है। ये जो है से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो यहाँ से ऑब्जेक्टिव भी जो है आपको आएगा, यानी ऑब्जेक्टिव में आपका पूछेगा एमसीक्यू, यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको पूछेगा कि मनुष्य की आहार नाल की लंबाई कितनी होती है, तो आठ से दस मीटर, ये जो है आठ से दस मीटर तक की होती है। तो यह एक कुंडलित यानी मनुष्य की आहार नाल, मनुष्य की आहार नाल जो है से एक कुंडलित रचना है, कुंडली की जैसा एक रचना है जिसकी लंबाई जो है से करीब आठ से दस मीटर लंबा होता है। आप सोच लीजिए आठ से दस मीटर लंबा कितना होगा, यानी आठ से दस मीटर लंबा होती है। अब यहाँ पर बोल रहा है यह ट्रैकिया, देखिए यहाँ पे जो है जो है ट्रैकिया दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे देखिए यह मुख गुहा से शुरू होकर के, यानी ये जो है मुख गुहा यानी मेन, यहाँ जो है से भोजन को जब मुख में जाता है, मुख गुहा से शुरू होकर के मल द्वार तक क्या होता है, फैली होती है। यानी कहने का मतलब है कि यह एक कुंडलित, यानी मनुष्य की आहार नाल जो है से कुंडलित रचना तो है, कुंडलित रचना के साथ साथ इसकी लंबाई जो है से कितना है, शुरू सब समझिए। जैसे यह जो है ऐसे मनुष्य की आहार नाल जो है से कैसी रचना है, मनुष्य में आहार नाल यानी भोजन को पचने के लिए जो आहार नाल बनाया गया है वो ये जो है से कैसी रचना है, तो कुंडलित रचना है। और कुंडलित रचना के साथ साथ क्या है कि इसकी लंबाई यानी आहार लाल, आहार नाल की लंबाई जो है से आठ से दस मीटर तक होती है। और क्या बोल रहा है कि ये मुख्य गुहा से शुरू होकर के, मतलब यहाँ से, यानी हमारा भोजन को पाचन, भोजन की पाचन यानी भोजन की पाचन की प्रोसेस जो है यहाँ से ही चालू होता है। हम लोग क्या होता है, खाना जो है मुख से खाते हैं और खाने के बाद जैसे ही भोजन को जब अंदर जाता है तो यहाँ से पाचन की प्रोसेस चालू हो गया। तो यहाँ देखिए, यानी कहने का मतलब है कि मनुष्य की आहार नाल का शुरू जो है मुख से शुरू होता है और कहाँ तक, तो मल द्वार तक। मल द्वार का मतलब है कि भोजन को पचने के बाद जो भी अपशिष्ट पदार्थ जिस अंग से बाहर निकलते हैं उस अंग को ही बोलते हैं मल द्वार, जिस द्वार के द्वारा बाहर निकलते हैं। तो वही बोल रहा है कि इसकी लंबाई आठ से दस मीटर होती है। यह जो है मुख गुहा से शुरू होकर, मुख गुहा से शुरू होकर मल द्वार तक फैली होती है, यानी यहाँ से शुरू होकर के यहाँ तक नीचे तक फैली होती है मल द्वार तक। बोल रहा है कि आहार नाल के विभिन्न भागों की संरचना तथा उनके कार्य अलग अलग होते हैं। यानी कहने का मतलब है कि आहार नाल के यहाँ पे विभिन्न भाग हैं, वो आहार नाल के विभिन्न भागों की संरचना, संरचना मतलब इसकी बनावट जो है से अलग होगा और इस सभी का कार्य जो है से अलग अलग होगा, जिसके बारे में हमने बारी बारी से आगे चर्चा करने के बारे में बताया है। तो सबसे पहला जो है से चलते हैं हम लोग मुख्य गुहा, क्योंकि सबसे शुरू क्या होता है, मुख्य गुहा। अभी हमने बताया कि मनुष्य की आहार नाल का शुरुआत जो है से मुख्य गुहा से लेकर के मल द्वार तक होती है। मुख्य गुहा मतलब मुंह से शुरू होकर के भोजन को पच करके जो अपशिष्ट पदार्थ बाहर निकलते हैं, वो जो है से बहुत, वो जो बाहर निकलते हैं, जिस अंग के माध्यम से बाहर निकलते हैं उसको क्या बोलते हैं, मल द्वार, जिसको आप समझ रहे होंगे। अब देखिए उसके बाद चलते हैं, सबसे पहला अंग जो है से क्या, मुख गुहा है। तो हम मुख गुहा से ही शुरू करेंगे। तो मुख गुहा से शुरू करिएगा तो मुख गुहा आहार नाल का पहला भाग है। ये जान रहे हैं कि मुख गुहा क्या है, तो आहार नाल का पहला भाग है। यह ऊपरी, यह ऊपरी तथा निचले जबड़े से घिरी होती है। यानी मनुष्य का मुख जो है सो ऊपरे और निचले जबड़े से क्या होते हैं, घिरे रहते हैं। जबड़ा है, जबड़ा, ये जबड़ा से क्या होता है, घिरी रहती है। अब बोल रहा है मुख गुहा को बंद करने के लिए, यानी मुख गुहा को बंद करने के लिए, यानी मुंह को बंद करने के लिए ऊपरी तथा निचले दो मांसल होठ होते हैं। मुख गुहा में जीभ तथा दांत होते हैं, यानी जीभ तथा दांत जो ऐसे होते हैं। ये हो गया। यानी कहने का मतलब है कि मुख गुहा का, मुख गुहा आहार नाल का सबसे क्या है, पहला भाग है। अभी हम जाना कि मुख गुहा के बारे में, तो मुख गुहा जो है आहार नाल का सबसे पहला भाग है।
मुख यह जो है सो ऊपरी तथा निचले जबड़े, ये जो है मुख गुहा जो है सो ऊपरे और निचले जबड़े से क्या होता है, ये जबड़ा है यहाँ पे, ये ऊपरे और निचले जबड़े से क्या होता है, घिरी रहती है, यहाँ पे घिरी रहती है। और क्या तो मुख गुहा को बंद करने के लिए जबड़ा तो है, लेकिन मुंह को बंद करने के लिए क्या होता है, दो मांसल होठ होते हैं, ऊपर और नीचे दो होठ होते हैं, जिससे क्या होता है मुंह हम लोग बंद करते हैं। तो ये जो है से मतलब दो मांसल होठ होते हैं। मुख गुहा के अंदर, यानी कहने का मतलब कि मुंह के अंदर क्या होता है कि जीभ और दांत होता है, इसके अलावा तो कुछ होता नहीं है। ये जबड़ा के बारे में हमने बताया कि जबड़ा होता है और जबड़ा के बाद क्या होता है, जीभ और दांत होती है। अब हम चलेंगे, जब मुख गुहा के अंदर जीभ और दांत होती है तो हम लोग अब जीभ की बात करते हैं पहले कि जीभ क्या होता है। एक एक करके रचना करेंगे, एक एक करके सभी यहाँ पे अंग है सभी को जो है से पूरे डिटेल्स में पर अथी डिटेल्स जो है से मैं बताऊंगा, इसलिए आप लोग वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें और आगे आने वाले वीडियो का भी जो है आप प्रतीक्षा करें। देखिए यहाँ पे जो है सबसे पहला आपका जीभ हो गया, जीभ, क्योंकि मुख गुहा में जीभ है क्या होता है, दांत होता है। तो देखिए जीभ क्या होता है, बोल रहा है जीभ मुख गुहा के फर्श पर स्थित एक मांसल रचना है। यानी जीभ जो है से मुख गुहा के फर्श पर, फर्श मतलब क्या, जैसे अगर जीभ की बात किया जाए मुंह का हम लोग फाड़ेंगे तो मुंह फाड़ते हैं तो क्या होता है, जीभ जो है से नीचे रहता है, यानी फर्श पर रहता है, ऊपर तो नहीं रहता है। हाँ अगर हम लोग बलपूर्वक अगर इसमें ऊपर सटाएंगे तो सटेगा, लेकिन ऐसे अगर देखा जाए, इसको नेचुरल देखा जाए तो जीभ जो है से फर्श पे रहती है। तो वही बोल रहा है कि जीभ मुख गुहा के फर्श पर स्थित एक मांसल रचना है। इसका अलग अलग सिरा स्वतंत्र तथा पिछला सिरा, यानी इसका अगला सिरा, सॉरी इसका अगला सिरा जो है से क्या होता है, स्वतंत्र। जैसे जीभ की बात किया जाए, हमने जीभ को निकाल दिया तो अगला सिरा क्या हुआ, स्वतंत्र हो गया, निकाल गया। लेकिन पिछला सिरा क्या होता है, पिछला सिरा जो है से क्या होता है, वो जो है से फर्श से जुड़ा रहता है। यानी ये जो नीचे जो फर्श दिया हुआ है, यहाँ पे जीभ की अगर बात किया जाए तो आगे वाला जीभ हम निकाल सकते हैं, जीभ का आगे का हिस्सा जो है हम लोग निकाल देते हैं, लेकिन पीछे वाला नहीं निकलेगा। अगर पीछे निकल ही जाएगा तो, तो बाहर निकल जाएगा, तो ये तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। लेकिन क्या बोल रहा है कि इसका अगला सिरा, सबसे पहले हमने जाना जीभ मुख गुहा के फर्श पर स्थित एक मांसल क्या रचना। मांसल मतलब है कि जीभ में केवल और केवल मांसी होता है, इसमें हड्डी की मात्रा नहीं होता है। तो यही देखिए यहाँ पे जीभ मुख गुहा, यानी जीभ जो है से मुख गुहा के फर्श पर क्या होता है, स्थित एक मांसल रचना है। इसका अगला सिरा यानी जीभ के आगे वाला सिरा जो है स्वतंत्र होता है और पिछला सिरा जो है से क्या होता है, तो जबड़ा से क्या होता है जुड़ा, यानी फर्श से क्या होता है जुड़ा होता है, यानी ये जो फर्श जो है इससे क्या होता है जुड़ा होता है। जीभ के ऊपरी सतह पर कई छोटे छोटे अंकुर होते हैं जिन्हें स्वाद कलियां कहते हैं। यानी जीभ जब हम लोग जीभ के बारे में देखते होंगे ऐनक में या दर्पण में जब हम लोग जीभ को देखते हैं तो गौर से देखिएगा तो जीभ पे, जीभ में क्या होता है कि छोटी छोटी एक मतलब रचना होता है जिसको अंकुर, यानी छोटी छोटी अंकुर होती है, यानी छोटे छोटे अंकुर होते हैं जिन्हें क्या कहते हैं स्वाद कलियां।
जिन्हें क्या कहते हैं? स्वाद कलियां कहते हैं। इन्हीं स्वाद कलियों के माध्यम से क्या होता है कि हमें भोजन का जो है से भोजन के विभिन्न स्वादों जैसे मीठा हो गया, खारा हो गया, खट्टा हो गया, कड़वा हो गया आदि का क्या होता है? ज्ञान होता है। जीभ अपनी गति के द्वारा भोजन को निगलने में क्या करता है? मदद करता है। जीभ जो है से अपने गति के द्वारा, जीभ जब हम लोग खाना खाते हैं तो जीभ का जो है से गति होता है, उससे क्या होता है कि भोजन को निगलने में काम करता है। तो चलिए जीभ के बारे में फिर से हम पॉइंट बाय पॉइंट आप लोगों को मैं बताने बताता हूँ। देखिए सबसे पहले हमने जाना कि जीभ जो है से क्या होता है, मुख गुहा के फर्श पर क्या होता है। जीभ जो है से मुख गुहा के फर्श पर स्थित क्या है? एक मांसल रचना है। अब क्या है? मांसल रचना है। जीभ का अगला सिरा यानी जीभ का आगे वाला सिरा जो होता है क्या होता है? स्वतंत्र होता है, यह निकल सकता है बाहर, ऐसे हम लोग निकालते हैं। तो ये जो है अगला सिरा स्वतंत्र होता है और पिछला सिरा जो है क्या फर्श से जुड़ा होता है। अब देखिए क्या बोल रहा है, फर्श से जुड़ा होता है। जीभ के ऊपरी सतह पर, यानी जीभ जो है निकालते हैं तो जीभ के नीचे वाली नहीं, ऊपरी, यानी ये वाला जीभ के ऊपरी सतह पे क्या होता है कि छोटे छोटे अंकुर होते हैं, यानी छोटा छोटा आप अंकुर दिखाई देगा जब देखिएगा गौर से तो, तो छोटे छोटे अंकुर होते हैं। उन्हीं अंकुर को यानी छोटे छोटा, देखिए ये जीभ हो गया, इसमें छोटा छोटा इस तरह से बिंदु टाइप का होगा। अभी छोटा छोटा अंकुर होते हैं जिन्हें क्या कहते हैं? स्वाद कलियां कहते हैं। और इन्हीं स्वाद कलियों के मदद से, इन्हीं स्वाद कलियों के द्वारा हमें पता चलता है कि भोजन का स्वाद कैसा है, कड़वा है, मीठा है, तीखा है। समझ गए? ये जो है स्वाद कलियों के द्वारा ही क्या होता है, हमें भोजन का स्वादिष्ट का पता चलता है कि ये भोजन जो है किस तरह का है। अगर ये स्वाद कलियां नहीं रहेगा, ये छोटा छोटा अंकुर अगर नहीं रहेगा तो हमें पता ही नहीं चलेगा तीखा जा रहा है अंदर या फिर मीठा जा रहा है। जो जाएगा उसे आराम से जाने देंगे। लेकिन ये स्वाद कलियां के माध्यम से जो छोटा छोटा अंकुर होता है जिसे स्वाद कलियां कहते हैं, स्वाद कलियों को, स्वाद कलियों की सहायता से ही क्या होता है कि भोजन के विभिन्न स्वादों का क्या होता है, हमें ज्ञान होता है। और इसके बाद लास्ट में क्या हमने जाना कि यह जीभ जो है से क्या होता है, तो भोजन को गति, जीभ जो है से अपने गति के माध्यम से भोजन को निगलने में क्या करता है, मदद करता है। तो ये हमने जीभ के बारे में जाना। अब देखिए उसके बाद हम लोग चलेंगे दांत के बारे में कि दांत क्या होता है, क्योंकि जीभ में, क्योंकि मुख गुहा के अंदर क्या होता है, जीभ और दांत दोनों होता है। दांत जो है से क्या होता है, मुख गुहा के ऊपरे तथा निचले जबड़े पे क्या होता है, दांत व्यवस्थित होते हैं। यानी ये जो है ऐसे अभी हम बताया कि मुख जो है से क्या होता है, मुख जो है से ऊपर और निचले यानी ऊपरी और निचले जबड़े से क्या होता है, घिरी रहती है। वही ऊपरे और निचले जबड़े पे, यानी ये जबड़ा है, ये जबड़ा ही पे क्या होता है, दांत होता है। यानी देखिए यहाँ पे जो है से क्या होता है, दांत होता है ऊपर और नीचे। तो ये बोल रहा है मुख गुहा के ऊपरी तथा निचले जबड़े पर दांत व्यवस्थित होते हैं। यानी व्यवस्थित का मतलब उसको जो है से मतलब इस तरह से मैनेज किया जाता है, वे जो है से दांत यहाँ पे व्यवस्थित फिटिंग रहते हैं। प्रत्येक दांत जबड़े के मसूढ़े से जुड़ा होता है, यानी प्रत्येक दांत, यानी दांत जो है से ऊपर और नीचे जबड़े पर तो होती है, लेकिन प्रत्येक दांत जो होता है से क्या होता है कि जबड़े के मसूढ़े से, जबड़े के मसूढ़ा मतलब ये वाला जो मांस का जो हिस्सा होता है मसूढ़ा, यानी जबड़े के मसूढ़े से क्या होता है, जुड़ा होता है। दांत का वह भाग जो मसूढ़े से, मसूढ़े में धंसा होता है, यानी दांत का वह भाग जो मसूढ़े में धंसा होता है उसे क्या कहते हैं? जड़ कहते हैं। तथा वह भाग जो मसूढ़े के ऊपर निकला होता है उसे क्या कहते हैं? सिर या शिखर कहलाता है। देखिए समझिए, यहाँ पे दांत की बात कर रहा था। दांत का मतलब है कि प्रत्येक जबड़े के ऊपर और नीचे सिरा पे, यानी कहने का मतलब है कि प्रत्येक यानी मुख गुहा के अंदर, मुख गुहा के अंदर यानी मुख गुहा में, मुख गुहा के ऊपरी तथा निचले जबड़े पर, यानी मुख गुहा के ऊपरी तथा निचले जबड़े पर क्या होते हैं? दांत व्यवस्थित होते हैं। और दांत का जो है से प्रत्येक सिरा क्या होता है? जबड़ा में मसूड़ा से क्या होता है? जुड़ा रहता है, यानी मसूड़े से क्या होता है? जुड़ा होता है। मसूड़ा मतलब है कि दांत जो है यहाँ पे क्या है? मसूड़ा के साथ क्या जुड़ा हुआ है, तो मसूड़ा से जुड़ा होता है। दांत का वह भाग, यानी एक देख रहे हैं कि ऊपर वाला भाग जो है से क्या होता है? दांत में दांत क्या होता है? टकरता है। जैसे अगर मान लीजिए कि नीचे से इस तरह का दांत होता है, ऊपर से भी इस तरह का दांत होता है, दांत, ये दांत हो गया। अब देख रहे हैं कि दांत का देखिए, दांत का नीचे वाली सिरा, ये नाक दांत का निचला सिरा जो होता है क्या होता है? मसूड़ा से जुड़ा होता है, यानी जो मांस है इससे क्या होता है? जुड़ा होता है। ऊपर वाला सिरा जो है क्या होता है? स्वतंत्र होता है। जिस तरह जीभ जो है जीभ का अगला सिरा स्वतंत्र है, उसी तरह दांत का ऊपर वाला सिरा जो है स्वतंत्र है, लेकिन नीचे वाला सिरा क्या होता है? मसूड़ा से जुड़ा होता है। तो बोल रहा है कि वह सिरा, यानी कहने का मतलब है कि दांत का वह भाग जो मसूढ़े से धंसा होता है, मसूढ़े में क्या होता है? धंसा होता है। जैसे ये देख रहे हैं कि मसूढ़ा में क्या धंसा हुआ है, तो दांत का वह भाग जो मसूढ़ा में धंसा होता है उसे क्या कहते हैं? उसे बोलते हैं जड़। जड़ मतलब है कि ये जड़ हो गया, क्योंकि यहाँ से जन्म लेता है, दांत का जन्म होता है, तो जड़ कहलाता है। जो वाला सिरा जो है मसूढ़ा के ऊपर आता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे सिर या शिखर कहते हैं, सिर या शिखर। ये जाहिर सी बात है, सिर या शिखर है तो आसानी से याद कर सकते हैं आप लोग कि जब नीचे से निकल रहा है तो जैसे पेड़ पौधों के भी जड़ होता है नीचे, तो नीचे वाले सिरा को क्या कहते हैं? यानी दांत का वह सिरा जो मसूढ़ा से जुड़ा रहेगा उसको क्या बोलेंगे? जड़। समझ गए? जड़ या इसको इंग्लिश में रूट कहते हैं। और उसके बाद ऊपर वाला सिरा जो होता है, ऊपर वाला क्या होता है? सिर या शिखर। तो ये हो गया। अब उसके बाद हम चलते हैं, बोल रहा है जड़ तथा शिखर के बीच, यानी जड़ तथा शिखर के बीच देख रहे हैं कि ये ऊपर वाला सिरा, ये देख रहे हैं कि क्या जड़, ये जो है सो क्या हो गया? शिखर हो गया, ये क्या हो गया? जड़, जड़ हो गया। उसी तरह देख रहे हैं कि यहाँ पे ये मान लीजिए बड़ा सा हम एक दांत बना दे रहे हैं इस तरह से, ये दांत हो गया। अब देख रहे हैं कि ये वाला सिरा क्या हो गया? जड़ हो गया, जड़। और ऊपर वाला क्या हो गया? शिखर या सिर हो गया। अब देख रहे हैं कि जब देखिए जड़ और शिखर, यानी कहने का मतलब जड़ और शिखर के बीच वाला जो भाग रहेगा उसको क्या बोलते हैं? यानी जड़ और शिखर के बीच वाला भाग को ग्रीवा या गर्दन कहते हैं। यानी दांत में गर्दन होता है, ये वाला, ये दांत का गर्दन हो गया। यानी कहने का मतलब है कि नीचे वाला जड़ हो गया, ऊपर वाला क्या शिखर हो गया। और जड़ और शिखर के बीच में क्या हो गया? यानी जड़ और शिखर के बीच वाले भाग को ग्रीवा या गर्दन कहलाता है, यानी गर्दन कहते हैं। प्रत्येक दांत के भीतर एक मज्जा गुहा होती है, यानी प्रत्येक दांत के अंदर, दांत को आप तोड़ के देखिएगा तो मज्जा गुहा यानी द्रव टाइप का जो है से एक पदार्थ होता है, जिसको क्या बोलते हैं? मज्जा गुहा। तो यानी प्रत्येक जो है ऐसे दांत के अंदर क्या होता है? मज्जा गुहा होता है, जो द्रव टाइप का होता है। अब उसके बाद इसके ऊपर दंत अस्थि या डेंटाइन होती है, यानी दांत के ऊपर क्या होता है? दंत अस्थि। या अस्थि मतलब है कि जो दांत का जो है से मतलब एक तरह से दांत का जो ऊपरी वाला सतह होता है उसको क्या कहते हैं? दंत अस्थि कहते हैं। जहां से क्या होता है, दांत वहां पे टिकता है, किसी भी पदार्थ को दांत के अंदर नहीं जाने देता है। तो यानी प्रत्येक के इसके ऊपर, इसके ऊपर दंत अस्थि या डेंटाइन, दंत अस्थि को डेंटाइन भी कहते हैं। यानी प्रत्येक दांत के ऊपर क्या होता है कि दंत अस्थि या डेंटाइन होता है। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं, मान लीजिए दांत है तो दांत वाला दांत के ऊपर में क्या है, या मान लीजिए कि इस तरह से चौड़ा दांत हो गया, चौहाड़ी जिसको हम लोग कहते हैं ये वाला, ये मान लीजिए दांत हो गया, तो ये ऊपर वाला भाग क्या होता है, ये दो दंत अस्थि होता है। दंत अस्थि मतलब दंत, दांत का ऊपर वाला अस्थि, दांत का ऊपर वाला अस्थि यानी हड्डी जो होता है उसको क्या बोलते हैं, दंत अस्थि या फिर डेंटाइन होती हैं, जो दांत के, दांत का अधिकांश भाग तैयार करते हैं। यानी कहने का मतलब दांत का अधिकांश भाग तैयार कौन करता है, तो दंत अस्थि करता है, बाकी तो बाहर वाला भाग हो गया। तो यानी ऊपर जो है क्या होता है, दंत अस्थि होता है या डेंटाइन होता है, जो दांत का अधिकांश भाग, दांत का अधिकांश भाग कौन तैयार करता है, तो डेंटाइन तैयार करती है, अधिकांश भाग तैयार करती है। अब बोल रहा है हड्डी से अधिक कड़ी तथा पीले रंग की होती है, यानी दंत अस्थि जो है क्या होता है, हड्डी से अधिक कड़ी। क्या होता है कि हम लोग अगर मान लीजिए कि चिकन या किसी चीज़ का मतलब जो है से मछली या मुर्गा का हड्डी को हम लोग तोड़ देते हैं, लेकिन दांत को अगर मान लीजिए किसी दांत, किसी व्यक्ति की दांत को अगर दांत से तोड़िएगा तो टूटेगा नहीं, क्योंकि हड्डी से क्या होती है, मजबूत होती है। तो ये जो है क्या होता है, दंत अस्थि जो है हड्डी से मजबूत, दांत जो है हड्डी से मजबूत और हल्के क्या होता है, दंत अस्थि पीले रंग की होती है। यह हो गया। हड्डी अधिक चौड़ी देखिए यहाँ बोल रहा है यह हड्डी से अधिक कड़ी तथा पीले रंग की होती है। डेंटाइन के ऊपर इनामेल, डेंटाइन यानी डेंटाइन हमने बताया अभी ये दंत अस्थि, इन डेंटाइन के ऊपर जो है से क्या होते हैं तो इनामेल होता है। इनामेल नाम का एक मतलब चीज होता है, इनामेल की एक हड्डी, इनामेल की एक कड़ी परत होती है। यानी कहने का मतलब दंत अस्थि के ऊपर इनामेल की एक क्या होता है, कड़ी परत होती है, जो दांत को सुरक्षा प्रदान देती है। यानी दांत को सुरक्षा, दांत को सिक्योरिटी प्रदान करने के लिए किसका काम है, तो ये जो है किसका काम है, इनामेल का काम है। और इनामेल कहाँ होता है, तो दांत के ऊपर वाले हिस्सा पे। यह हो गया। उसके बाद बोल रहा है कि दांत का काम क्या है, तो दांत जो है से भोजन को काटने चबाने का कार्य करते हैं। यानी दांत जो है से भोजन को काटने और चबाने का कार्य करते हैं। एक वयस्क मनुष्य में, वयस्क मतलब कि एक एवरेज यानी जो मतलब युवा, यानी एक युवा व्यक्ति में जो है से मुख गुहा में कितने दांत होते हैं, तो बत्तीस दांत होते हैं। और दांत जो है से चार प्रकार के होते हैं, यानी दांत को चार प्रकार से बांटा गया इसको कार्यों के आधार पे। ये जो है से चार प्रकार के होते हैं। एक होता है कृत, इसके, इसको बोलते हैं कृतनग या फिर इनसाइजर, इंसाइजर बोलते हैं इसको, इंसीर बोलते हैं इंग्लिश में। ये जो है काटने के लिए बनाया गया, इसको जो है क्या हो गया, काटने के लिए, जो ऊपर वाला दांत होता है, ऊपर वाला, जो हम लोग जिस किसी भी किसी भी चीज़ को जब हम लोग खाते हैं या मतलब भोजन के रूप में लाते हैं, तो कोई भी चीज़ को काटना हो, मान लीजिए आम का फल उसको काटना हो, सेब को काटना हो, तो हम किसका प्रयोग करते हैं, तो कर्तनक का, कृतनक का। कृतनक का काम जो है से क्या है, काटना काम है।
समझ गए? दूसरा जो है से भेदक हो गया या फिर कैनाइन हो गया। तो भेदक या कैनाइन का काम क्या है? तो फाड़ने का काम है। और किसका? तो अग्र चवर्णक या फिर प्रीमोलर। अग्र चवर्णक और प्रीमोलर का भी काम है फाड़ना और हल्का जो है चबाना, हल्का चबाना, प्रीमोलर। ये जो है इस दोनों का काम क्या है? फाड़ने का काम है। किसी भी चीज़ को फाड़ते हैं जैसे हम लोग, मान लो कोई ऐसी वस्तु, कोई ऐसी चीज़ है जिसको मतलब फाड़ करके हम लोग खाते हैं, तो फाड़ने का काम कौन करता है? तो भेदक या कैनाइन या फिर अग्र चवर्णक या प्रीमोलर, ये दोनों जो है से, यानी भेदक या कैनाइन दोनों एक ही चीज़ है, दोनों के एक ही नाम है। अग्र चवर्णक या प्रीमोलर दोनों जो है से एक ही है। उसके बाद चवर्णक या मोलर, चवर्णक या मोलर का काम है चबाने के लिए। जो हम लोग चौहाड़ी वाला दांत की बात करते हैं, चबाते हैं, इधर का जो दांत होता है इसको क्या बोलते हैं? चवर्णक या मोलर। तो देखिए दांत का जो है से हम एक बार और फिगर बना करके आप लोगों को जो है से फिर से हम डिटेल्स ऐसा कर देते हैं। देखिए हमने बताया कि ये देखिए दांत जो है से क्या होता है कि प्रत्येक मसूढ़े के, यानी कहने का मतलब है कि मुख गुहा के अंदर, मुख गुहा के ऊपरी तथा निचले जबड़े पर, मुख गुहा के ऊपरे तथा निचले जबड़े पे क्या होता है, दांत व्यवस्थित रहते हैं। और ये नीचे वाला सिरा, दांत के जो वाला सिरा मसूढ़ा से जुड़ा रहेगा उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे जड़, ये जड़ हो गया। और ऊपर वाला सिरा क्या बोलेंगे? सिर या फिर शिखर। और इसके बीच में रहेगा उसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे ग्रीवा, ग्रीवा या फिर गर्दन। दांत के अंदर क्या होता है? तो मस्त अस्थि मज्जा होता है। क्या होता है? अस्थि मज्जा। दांत के अंदर जो है से अस्थि मज्जा होता है। और दांत के ऊपर वाला सिरा, दांत के ऊपर वाला सिरा जो है से क्या होता है? दंत अस्थि, यानी ऊपर वाला ऊपर वाला सतह क्या होता है? दंत अस्थि या डेंटाइन होती है, जो क्या होता है? दांत का अधिकांश भाग इसी से क्या होता है? तैयार होता है। समझ गए? या हड्डी से अधिक कड़ी, यानी कहने का मतलब है कि ये जो है से डेंटाइन होती है जो दांत को अधिकांश भाग तैयार करती है। यानी ये डेंटाइन जो है, डेंटाइन के माध्यम से ही क्या होता है, दांत के अधिक अधिकांश भाग क्या होता है, तैयार होता है। अब डेंटाइन के ऊपर, अब दांत दांत के ऊपर जो डेंटाइन हो गया, ये अस्थि हो गया, दांत अस्थि या डेंटाइन हो गया। अब डेंटाइन के ऊपर क्या होता है, इनामेल की एक कड़ी परत होती है, और यही इनामेल की एक कड़ी परत जो है से दांत को क्या करता है, सुरक्षा प्रदान करता है। तो चलिए आज के वीडियो में यहीं पे खत्म करता हूँ। उम्मीद।